किसाम भाई यो इस साल बारिष कम होने के कारण और जो भी धुवादार बारिष होई यो पानी जमिन में ना जाने के कारण इस साल पानी की पूर्टता है वो जन्वरी के बाद कम रहने वाली है कुछ समय पे तो अभी कुछ जगा पे तो एसी चीज़े हैं कि भाई वहापे तो अभी भी पानी नहीं है आज के दिन में तो ऐसी सेचेशन में उन किसानों की दिक्कत है भाई अभी इतना कम पानी में हम खेती करें तो किस चीज़ की खेती करें जिससे हमें ज्यादा मेंटे वो जरूर निकाल सकते हो, खाली बेटने से अच्छा इन फसलों को आप बेजी चक कर सकते हो, तो सबसे कम पानी में ऐसी कौन सी फसले हैं, तो उनके बारे में अभी हम जान लेते हैं, उससे पहले वीडियो को लाइक जरू कर दीजेगा, कम पानी में आने वाली पाच फसले, इसमें से एक फसल ऐसी है, जो कि बागवानी वाली है, वो हमने स्पेशल इसलिए रखा है कि कुछ हमारे सब्सक्राइबर किसा ने, जो कि बागवानी की भी चाहत में है, पानी कम होने की बावज़ा, तो उनके लिए भी एक पॉइंट बनता है, तो सबसे पहले टॉप पे आनी वाली जो कम पानी में वाली जो खीती है, बिना पानी वाली खीती भी कह सकता हूँ, देसी चना, इसको पानी की बिल्कुल भी जरूत नहीं है, अगर देसी चना की खीती करते हो, तो उसके भी यह आ चाता है, इतना अच्छी तरके से फार्मिंगे, और अगर आपके प तो इसके अंदर कुछ ज्यादा दिकते ने इलिया छोड़कर और देसी चना में तो आपको पता है सिर्फ इलियों का एक हस्प्रे की आवशक्ता होती है पानी भी नाक के बराबर ही है तो यहाँ पे आप देसी चना या फिर काबुली चना का इस्तमाल करके अपनी खेती में अच्छा उपज निकाल सकते हो चने की खेती इसलिए महतोपुर्ण बन जाती है जिन किसानों के पास पानी नहीं है बहुत ही कम खर्च और बहुत ही कम पानी में आने वाली फसल हो गए काबुली चना इसलिए पॉपलर हो गया है और हां रेड भी ठिक टाक और मुनापा भ पानी है उसके लिए आप बाजरा का भी एक खेती कर सकते हो जिसे महाराश्र में बाजरी कहा जाता है तो बाजरा का भी खेती आगर आप करते हो तो अच्छी वाली बात है बाजरा के खेती को डिमांड आ रहा है बॉस क्योंकि मिलेट प्रोग्रेम आपने गवर्मेंट का देखा होगा वो प्रोचान कर दे रहे क्योंकि प्रोटीन लेवल हो गया या फिर आयर लेवल जैसे फसलों के अंदर से हमें ज्यादा मिलता है तो इसलिए बाजरा का जो भी रेड देखोगे आप इतर जो भी धान्ने उससे ज्यादा ही मिलेगा तो बाजरा का भी आप खे कुछ जुगार लगा लिया तो बाजरा का भी फार्मिंग आपके लिए अच्छा रहता है कम पानी में तीसरा खेती अगर हम बात करें कम पानी में आने वाले खेती कौन सी है तो सबसे कम पानी में आने वाले खेती हमरे तीसरे नंबर की है गेहू जी हाँ आप गेहू की खीती अगर करते हो तो कम से कम दो तीन पानी में ही आपका फार्मी अच्छे से हो जाता है गेहू का प्रोडक्शन और पैसा दोनों ही अच्छी तरगी से हो जाते हैं तो यह जो जितनी भी हम यह फसले लिक रहे हैं न भाई आप इसको स्टोर करके चुननी है कि जिसमें मेंटेनस कम ना के बराबर हो कम से कम मेंटेनस होना चाहिए और ज्यादा ज्यादा उत्पादन यहाँ पर हमें मिलना चाहिए पैसों के बारे में तो चौती जो फसल है वह बागवानी वालों के लिए बागवानी वाले किसान जो होते जिनके पास पा सितापल की खेती में बिल्कुल ना के बरबर पानी लगता है इसको पानी कब ज्यादा लगता है जब पतिया होती तब ज्यादा पानी नहीं लगता है जब जब आपके खेती के अंदर आपके सितापल के ऊपर सितापल फुप्रूट लगे हुए होते हैं तब इस फसल को को भी पता है और किसाम भाईयो सबसे मुहतोपुर्ण वाली जो लास्ट वाली फसल है वो उसमें मैंने लास्ट क्यों रखा है और उस फसल में थोड़ा सा एक रिस 50-50 हो जाता है मतलब आप बारिज भी हो गई आचानक से तो भी जित गए अगर नहीं भी हो तो भी जित गए इस तरीके से 50-50 चांसे से उसमें बन जाते हैं यहां तक आपने वीडियो देखा है तो आपको कुछ न कुछ गिप तो मिलना चाहिए इसलिए भाई वीडियो मस लगा ऐसा करके कमेंट जरू कर देना तो पाचवी फसल है मक्का इसको मकई भी बोलते हैं बुट्टा भी ब पानी है लेकिन भविशे में जनुवरी में रहेगा या नहीं रहेगा वो पता ने बीच में एक आध बारिष हो गया तो हाँ ठीक ठाक हम मसल को शक्र कर सकते हैं अगर आपका पानी बीच में अगर खतम हो गया तो आप समझ ले ना वो पानी आपका ही खतम नहीं होने वाला है पूरी दुनिया का मतलब दुनिया का यानि कि आपके आगल वगल में सभी लोगों का पानी खतम होने वाला है तो यह पानी जब खतम हो जाएगा तो जो चारे का जो रेट ही जो गाय भेस वागेर बुट्टा आने से पहले आपका पानी खतम होबाएब आपका ही पानी खतम होता है। दुनिया का होता है। तो यहां पे चारी का डिमांड ज्यादा बर जाता है चारी ओरिट आ जाता है। आप इसे और कर चारा बेच कर भी पैसा. है तो यह बहुत ही निकल कर आप गुट्टे के साथ सुका चारा भी आप बेश सकते हो तो इतना दोरा पाइदा मक्य की खेते में हैं और एक और चीज अगर जनवरी फरवरी में भाई आचानक से मान लिया कि भाई बारिश हो गई मेरा तो टर्बुद लगाया था ये लगाया था वो लगाया थ इससे कुछ भी नुखसान नहीं होने वाला है तो मक्य की खेती इसलिए इंपोर्टन रही थी तो जितने भी अन्निर्मता सब्सक्राइबर है लाइक किये भी न मत जाना हो रहा ज्यादा ज्यादा शेर जरू करना मिलते हैं आगले वीडियो में जय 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 के साथ